हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel A K educational squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Australian open 2022। ठीक है, Australian open 2022 है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Australian open की शुरुआत कब से हुई है? तो Australian open की जो शुरुआत है ये हुई थी 1905 से। ठीक है, और Australian open किस महीने में खेला जाता है? तो प्रत्येक वर्ष की जनवरी और फरवरी माह में खेला जाता है। ठीक है, <coughs> इसकी शुरुआत कब से हुई है? 1905 से हुई है। और प्रत्येक वर्ष किस महीने में खेला जाता है? तो जनवरी और फरवरी में खेला जाता है। और इसके जो खेलने का मैदान है जिस पे खेला जाता है उस, उसे क्या कहते हैं? हार्ड कोर्ट, यानी हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। ठीक है, तो Australian open की शुरुआत कब से हुई है? 1905 से हुई है। और खेला ये किस महीने में जाता है प्रत्येक वर्ष? तो ये प्रत्येक वर्ष जनवरी और फरवरी में खेला जाता है। और किस जगह पे खेला जाता है? तो ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। ठीक है, <clears throat> चलिए उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। प्रश्न नंबर दो, Australian open 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ठीक है, तो देखते हैं, तो <clears throat> इसको रिपीट करते हैं। Australian open 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो राफेल नडाल हो जाएंगे। ठीक है, और ये कहाँ के रहने वाले हैं? स्पेन के रहने वाले हैं। और <clears throat> Rafael Nadal ने जीता है। और किसको हराकर जीता है? तो डेनियल मेदवेदेव। ठीक है, डेनियल मेदवेदेव को हराकर मतलब ये खिताब जीता है। ठीक है, राफेल नडाल ने जीता, जीता है। और किसको हराकर? डेनियल मेदवेदेव को हराकर जीता है। और ये मे जो डेनियल हैं ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? ये रूस के हैं। ठीक है, कहाँ के खिलाड़ी हैं? रूस के हैं। और राफेल नडाल कहाँ के हैं? ये स्पेन के हैं। ठीक है, तो Australian open 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। राफेल नडाल अभी तक <clears throat> अभी तक कुल कितने ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं? ठीक है, राफेल नडाल अभी तक कितने कुल कितने ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं? तो अभी तक इन्होंने कुल 22 ग्रैंड स्लैम जीते हैं, जिनमें से 14 जो हैं वो फ्रेंच हैं, फ्रेंच ओपन के हैं, और दो जो हैं Australian open के हैं, चार you U U S यानी अमेरिकन ओपन के हैं, और दो विम्बलडन ओपन के हैं। ठीक है, <clears throat> तो चौदह जो है वो फ्रेंच ओपन जीते हैं खिताब, दो Australian open खिताब जीते हैं, और जो है चार यू यूएस ओपन जीते हैं और दो विम्बलडन ओपन जीते हैं। ठीक है, कुल मिलाकर ये बाईस जो है जो कि खिताब हैं वो जीत चुके हैं। किसके? ग्रैंड स्लैम के बाईस खिताब जीत चुके हैं अभी तक। ठीक है, अब कब तक? जून 2022 तक। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। <coughs> प्रश्न नंबर चार है, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 महिला एकल खिताब किसने जीता? ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीतने वाली है महिला <clears throat> एशले बार्टी एशले बार्टी और ये कहाँ की हैं? ये ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है। किसने जीता है महिला एकल का खिताब? एशले बार्टी ने, और ये कहाँ की हैं? ऑस्ट्रेलिया की हैं, और किसको हराकर जीता है? तो डेनियल कोलेंस को, ठीक है। किसको हराया है? डेनियल कोलेंस को हराकर मतलब ये खिताब जीता है किसने? एशले बार्टी ने, ठीक है। तो एशले बार्टी ने जो है महिला एकल का खिताब जीत लिया है, और किसको हराया है? डेनियल कोलेंस को हराकर ये खिताब अपने नाम किया है, ठीक है। और ये जो हारने वाली महिला हैं डेनियल कोलेंस, ये कहाँ की हैं? ये अमेरिका की हैं, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा आपको। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच, ऑस्ट्रेलिया <coughs> ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष डबल्स का खिताब किसने जीता? रिपीट करते हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 पुरुष डबल्स का खिताब किसने जीता है? तो ये हो जाएंगे निक किर्गियोस, निक किर्गियोस और थानासी, थानासी कोकिनासी, कोकिनाकिस, ठीक है। थानासी कोकिनाकिस, ये दोनों लोगों ने मतलब जीता है। कौन कौन से हैं? रिपीट करते हैं एक बार। ऑस्ट्रेलियन ओपन दो दो हज़ार बाईस पुरुष डबल्स का खिताब किसने जीता है? तो ये जीतने वाले दोनों लोग हैं किन क्रियोगिस गो, सॉरी बोलने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, किन किर्गियोस और थानी कोकिन कोकिनाकिस, ठीक है। इन्होंने जीता है और किसको हरा कर जीता है? तो मै मैथ्यू एबडेन और मैक्स पुरसेल, ठीक है। मैथ्यू एबडेन और मैक्स पुरसेल को हराकर जीता है दोनों लोगों ने। चलिए अगला देखते हैं। <clears throat> निक किर्गियोस, निक किर्गियोस था थाना थानासी को कोकिनाकिस, मैथ्यू एबडेन, मैक्स पुरसेल, ठीक है। ये सभी टेनिस खिलाड़ी किस देश के हैं? तो ये सभी टेनिस खिलाड़ी कहाँ के हैं? ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। चारों के चारों कहाँ के हैं? ये सभी ऑस्ट्रेलिया के हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 महिला डबल्स का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है बारबोरा क्रेस्टिकोवा, बारबोरा क्रेस्टिकोवा ने जीता है। और बारबो बारबोरा क्रेस्टिकोवा और कैटरीना सिन सिनियाकोवा, बार बारबोरा क्रेस्टिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा ने जीता है। और किसे हरा कर जीता है? तो ये हो जाएंगी एडा डानी डाल डान नीला एडा डान नीला को। और ये कहाँ की हैं एडा डान नीला? कजाकिस्तान की हैं। और दूसरी इनकी जो साथी हैं ब्रिटिश मैया ब्रिटिश मैया, दो लोगों को हराया है, ठीक है। <clears throat> तो इसको रिपीट करते हैं। ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 महिला डबल्स का खिताब किसने जीता है? तो जीतने वाली दो <clears throat> महिलाएँ हैं बारबोरा क्रेसिकोवा बारबोरा क्रेसिकोवा ने जीता है और इनके साथी जो जीतने वाली हैं वो क्या हैं? कैटरीना सिनिकोवा कैटरीना सिनी सिनियाकोवा, ठीक है। ये दोनों लोगों ने जीता है और ये किस किन दो लोगों को हराया है तो उनके नाम देख लेते हैं। तो हारने वाली जो महिलाएं हैं उनके नाम है एना डानिली डानलीना एना डानलीना कजाकिस्तान की हैं और इनकी जो साथी हारने वाली थी ब्रिटिश मैया, ये कहाँ की थी? ये ब्राज़ील ब्राज़ील की थी, ठीक है। तो इन दोनों लोगों को हराया है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर आठ, Australian open 2022 mix doubles का खिताब किसने जीता? Australian open 2022 mix doubles का खिताब किसने जीता है? तो इवान डोडिग ने जीता है। किसने जीता है? इवान डोडिग ने जीता है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? क्रोएशिया के रहने वाले हैं, ठीक है। और और <clears throat> doubles का है तो इवान डोडिंग्स क्रोएशिया के और इनके जो साथी रहे हैं क्रिस्टीना म्लेदेनोविच, और ये कहाँ के हैं? क्रिस्टीना म्लेदेनोविच कहाँ के हैं? ये फ्रांस के हैं, ठीक है। अगला रिपीट करते हैं, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 मिक्स डबल्स का खिताब किसने जीता? तो ये हो जाएंगे इवा इवान डोडिग क्रोएशिया के और क्रिस्टीना म्लेदेनोविच फ्रांस की, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर नौ, Australian open की शुरुआत कब से हुई है? तो इसकी शुरुआत है 1905 से और जनवरी फरवरी माह में खेला जाता है। और इसके खेलने का जो जगह होती है जहाँ पे खेला जाता है उसको क्या कहते हैं? हार्ड कोर्ट कहते हैं, ठीक है। तो 1905 में इसकी स्थापना हुई या शुरुआत हुई और जनवरी <coughs> जनवरी फरवरी माह में प्रत्येक वर्ष खेला जाता है और हार्ड कोर्ट जहाँ पे खेला जाता है उसे हार्ड कोर्ट कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न नंबर दस है, फ्रेंच ओपन की शुरुआत कब से हुई है? तो फ्रेंच ओपन की शुरुआत है अठारह सौ इक्यानवे में। और फ्रेंच ओपन किस महीने में खेला जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष के मई जून महीने में खेला जाता है। और जिस जगह पे खेलते हैं उसको क्या बोला जा बोला जाता है? क्ले कोर्ट बोला जाता है। क्ले कोर्ट बोले तो मतलब मिट्टी का मैदान, ठीक है। प्रश्न नंबर ग्यारह, विम्बलडन ओपन की शुरुआत कब से हुई है? तो इसकी शुरुआत हुई अठारह सौ सतहत्तर से। और <clears throat> और ये कब से खेला जाता है, मतलब किस महीने में खेला जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष की जून जुलाई महीने में खेला जाता है। और इसके मैदान को क्या कहा जाता है? ग्रास कोर्ट कहा जाता है। जहाँ पे खेलते हैं उसको क्या कहते हैं? ग्रास कोर्ट, यानी घास का मैदान। प्रश्न नंबर बारह, यूएस ओपन यानी अमेरिकन ओपन की शुरुआत कब से हुई है? तो अठारह सौ इक्यासी से हुई है। और ये प्रत्येक वर्ष किस महीने में खेला जाता है? तो अगस्त सितंबर में ये खेला जाता है। और इसके खेल के मैदान को क्या कहते हैं? जहाँ पे खेला जाता है, हार्ड कोर्ट कहते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर तेरह, सबसे पुरानी टेनिस प्रतियोगिता कौन सी है? तो विम्बलडन है। और विम्बलडन की शुरुआत कब से हुई है? तो अठारह सौ सतहत्तर से हुई है। और कहाँ से हुई थी? तो ऑल इंग्लैंड क्लब से हुई थी, जो कि कहाँ है ऑल इंग्लैंड क्लब? लंदन में था। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद कर रहे हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।